तो बच्चों सबको बाकी MARKET FORM समझ में आ गए थे? चलिए तो स्टार्ट करते हैं परफेक्ट कंपटीशन। थोड़ा बहुत तो बता ही दिया था मैंने आपको। बेस्ट एग्जाम्पल है परफेक्ट कंपटीशन समझने का, सब्जी मंडी में आलू अवेलेबल विद एवरीबॉडी। देखिए सब है, सब है चिल्ड्रन, सब है, सब है। तो कोई भी इंडिविजुअल सेलर या बायर प्राइस को इन्फ्लुएंस नहीं कर पाएगा। Price will be decided as per the forces of demand and supply. Demand ज्यादा होगी, सप्लाई कम, तो प्राइस बढ़ जाएगा। डिमांड कम होगी, सप्लाई ज्यादा, तो प्राइस घट जाएगा। डिमांड कम होगी, सप्लाई ज्यादा, तो प्राइस घट जाएगा। समझ में आ गया? तो सो कॉल्ड ये मैंने पहले ही बोला है कि आप डिमांड कर्व की बात अभी नहीं करेंगे। होमोजीनियस प्रोडक्ट, पूरे बाजार में सेम प्रोडक्ट मिलेगा, सेम प्रोडक्ट। इससे होगा क्या कि बायर क्या अलग प्राइस पे करने के लिए बेवकूफ बनाया जा सकता है किसी सेलर के थ्रू? नो, बायर कभी भी बेवकूफ नहीं बन पाएगा। क्यों? आप महँगा बताओगे, वो किसी और से खरीद लेगा जाके, वो किसी और से। तो मान लीजिए कि MARKET में गर्मी के मौसम में ढेर सारे इन्वर्टर बैटरी के बिजनेसमैन हैं, इन्वर्टर बैटरी सॉरी। तो कोई एक्साइड बेच रहा है, कोई ओकाया बेच रहा है, कोई माइक्रोटेक की बैटरी बेच रहा है, कोई, अ, लेटस से टाइगर बैटरी बेच रहा है, कोई माउस बैटरी बेच रहा है, कोई, अ, अ, लेटस से एक्स बैटरी, कोई वाई बैटरी बेच रहा है। है तो सबकी बैटरी ना, लगभग काम भी ठीक ही करती है थोड़ा बहुत प्राइस के हिसाब से। तो वैसे बोला जाए सिर्फ बैटरी के बेसिस पे तो मोनोपोलिस्टिक ये क्यों बनेगा? क्योंकि ये ब्रांड पे बिजनेस हो रहा है, अलग-अलग ब्रांड्स में स्पेशलाइज कर रहे हैं। समझ में आ गई बात? बट है सबकी बैटरी, तो अगर बैटरी पे ब्रांड हटा दिया जाए तो इट इज परफेक्टली कॉम्पिटिटिव। जब ब्रांडिंग क्रिएट कर दी तो परफेक्टली कॉम्पिटिटिव क्या बन गया? मोनोपोलिस्टिक। अंडरस्टूड? अंडरस्टूड? चलिए, perfect knowledge, every buyer knows seller and every seller knows buyer. इसका मतलब ये नहीं कि उसका एड्रेस जानता है, उसके घर गया है कभी खाना खाने डिनर पे, नथिंग लाइक दैट। हर बायर को पता है कि अलग-अलग सेलिंग पॉइंट्स क्या हैं, कौन सा सामान कहाँ पे कितने का बिक रहा है। तो कोई भी सेलर किसी बायर को चीट नहीं कर पाएगा। और अगर कोई बायर भी किसी सेलर से बोलता है ना please lower down the price, क्या वो प्राइस लोअर डाउन करेगा? नो, वो ऑलरेडी काम कर रहा है मिनिमम प्रॉफिट पे। I repeat, already working on minimum profit. तो पूरी MARKET में कॉमन प्राइस प्रिवेल करती है। इसके लिए मैं आपको एक कॉम्पोजिशन सिखाना चाहूँगा जो बड़े काम की चीज है। I request everybody to draw this graph. Market equilibrium chapter शायद सबको याद होगा। चलिए, ये कौन सा स्लोप है बच्चों? डी डी डिमांड कर्व या स्लोप कुछ भी बोल लीजिए। Then this is what supply. आपको मना ग्राफ बनाना, डॉक्टर मना किया आपको? बनाइए, सोच क्या नहीं। This is S S supply. जहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे बच्चों आ जाएगी equilibrium price and equilibrium quantity. समझ में आ गया? समझ में आ गया? अब MARKET में डिमांड भी कम हो गई, डी डी से हो गई बच्चों, डी वन डी वन कितनी हो गई, डी वन डी वन, और सप्लाई भी कम हो गई एस एस से, what, S one S one. दिमाग की बत्ती जलाइए मेंटोस खाए बगैर। स्टिल इंटरसेक्शन सेम है कि नहीं बच्चों? क्वांटिटी बाजार में कम होगी but price would remain same. MARKET में कुछ ऐसा हुआ जिससे नंबर ऑफ कंज्यूमर्स और कम हो गए, तो डिमांड गिर के कितनी हो गई, D two D two. Consumers है नहीं बाजार में, सप्लायर्स का मन लग नहीं रहा था, तो सप्लाई भी MARKET में कम हो गई, कितनी हो गई, S two S two. Again you can imagine children, the price remains same but the quantity decreases. तो यहाँ पे अगर आपको MARKET इक्विलिब्रियम याद हो तो डिमांड और सप्लाई दोनों का डिक्रीज एकदम सेम है, दोनों का डिक्रीज एकदम सेम है। सुनाई पड़ी बात? सुनाई पड़ी बात? अब MARKET में अचानक से एक बूम आ गया, डिमांड इंक्रीज हो गई और कितनी हो गई, डी थ्री डी थ्री, और सप्लाई भी बच्चों इंक्रीज हो गई, कितनी हो गई, S three and S three. तो अब जब आप इंटरसेक्शन करेंगे तो आपको नजर आ रहा होगा that still the price remains same. Q था, ये क्यू वन था, ये क्यू टू था और ये क्यू थ्री। MARKET में फर्दर लोगों को और सामान खरीदने का मन किया, एडवर्टाइजमेंट कैंपेन चलाया कंपनी ने, जिसकी वजह से डिमांड बढ़ गई। जब डिमांड बढ़ी चिल्ड्रन तो MARKET में ये देखा गया कि सप्लाई भी बढ़ गई, S four and S four. Intersection on this part, as a result quantity increase हो गई। I repeat children, as a result quantity increase हो गई। Do you see any change in price children? No, price is still same, price is still same. तो moral of the story is this कि जितनी बाजार में डिमांड बढ़ती है उतने और दुकानदार चले आते हैं, सप्लाई भी बढ़ गई। जितने कस्टमर भागते हैं उतने सेलर भी भाग जाते हैं। तो at all cases quantity demanded and quantity supplied remains same and it has a constant price in the market.
तो अगर बच्चों मैं इन सारी चीजों को हाइड आउट कर दूं तो आपको मिलेगा व्हाट इज कॉल्ड एज एक perfectly elastic demand curve as well as perfectly elastic supply curve, कि एक प्राइस पे बायर कितना भी खरीद सकता है, थोड़ा सा भी बढ़ेगा वो भाग जाएगा। एक प्राइस पे सेलर कितना ही बेच सकता है, थोड़ा सा भी गिरेगा तो वो भाग जाएगा। तो successive intersections of demand and supply के हिसाब से किसी जमाने में इकोनॉमिस्ट ने डिस्कवर किया ये, और यही परफेक्टली इलास्टिक सप्लाई है, और इसी को बोलते हैं कि हमारा जो एवरेज रेवेन्यू है, what average, कि एक यूनिट कितने में बिकेगी और हर एक्स्ट्रा नई यूनिट मार्जिनल रेवेन्यू, ये भी अगली चैप्टर की बातें हैं, कितने में बिकेगी, that will always remain same. समझ में आ गया? तो रेवेन्यू की भाषा में, या चलिए भाषा को थोड़ा सा तोड़ मरोड़ के नहीं इस्तेमाल करते, as per the concept of demand, ये क्या है? Perfectly elastic demand. As per the concept of supply, ये क्या है? परफेक्टली इलास्टिक सप्लाई। समझ में आ गया? एज पर सो कॉल्ड, आप अगर इसे रेवेन्यू के फॉर्म में लेते हैं तो आप बोलेंगे average revenue equals to marginal revenue, and these things happen in a perfectly competitive market. अब थोड़ा सा रिसर्च बेस्ड ब्रेन आपका होना जरूर चाहिए इस लेवल पे, ये नहीं कि सिर्फ दलिद्दर की तरह पढ़ाई करके नौकरी मिल जाए कहीं पे। पहले डिमांड और सप्लाई का परफेक्टली इलास्टिक आया होगा या MARKET का परफेक्टली कंपटीशन आया होगा। ये परफेक्ट शब्द इकोनॉमिक्स में कहां से आया? परफेक्टली कॉम्पिटिटिव MARKET से आया या परफेक्टली इलास्टिक डिमांड और सप्लाई से आया? MARKET से आया। पहले MARKET बनी फिर डिमांड सप्लाई थे ना वहां पे, मतलब दे वर प्रिवेलिंग। देखी MARKET, डिस्कवर किया गया डिमांड सप्लाई को, समझ में आ गया? और जब ये देखा गया कि गिवन प्राइस पे कस्टमर कितना भी खरीद लेगा, बढ़ेगा तो भाग जाएगा MARKET से, गिवन प्राइस पे सेलर कितना भी बेच लेगा, प्राइस गिरेगी वो भाग जाएगा MARKET से। तो परफेक्टली कॉम्पिटिटिव MARKET में डिमांड भी परफेक्टली इलास्टिक होती है और सप्लाई परफेक्टली इलास्टिक, और जो रेवेन्यू आएगा हर यूनिट पे वो एकदम सेम होगा, सारी क्वांटिटी एक ही प्राइस पे बिकेगी। समझ में आ गया? खरीदार भी एक ही प्राइस पे खरीदेगा और बेचने वाला भी एक ही प्राइस पे बेचेगा। समझे कि नहीं समझे? पक्का? तो जैसे आपने यहाँ पे परफेक्टली कॉम्पिटिटिव MARKET का डिमांड कर्व पढ़ा, ऐसे ही मोनोपोलिस्टिक मोनोपोली सब में होता है। लॉजिक समझ में आ गया? बट ये क्योंकि आपने ऑलरेडी पढ़ा तो मैंने आपको समझा दिया, वो अभी जब हम रेवेन्यू चैप्टर पढ़ेंगे तो मुझसे समझेंगे। Okay, please update this. Heading डाल दीजिएगा demand curve in a perfectly competitive MARKET. Let's continue further with this.
Free entry and free exit. जब लगेगा सब्जी वाले को यार इस मंडी में ठेला लगाने में बहुत प्रॉफिट है, तो वो भी सब्जी का ठेला लेके चला आएगा। बट क्या कोई भी आलू वाला, एक, एक आलू वाला है, दो आलू वाले, तीन, पूरी मार्केट को डोमिनेट कर पाएँगे? नो। आलू ऐसी कमोडिटी है जो सबके पास अवेलेबल है। गॉट it clear? तो ना बायर डोमिनेट कर सकता है ना सेलर। और जब लगेगा कि भाई प्रॉफिट नहीं हो रहे हैं, I repeat profit नहीं हो रहे, क्या करेगा वो? टिका रहेगा बाजार में, बाजार छोड़ के चला जाएगा। जैसे लग रहा है क्लास डेली हो रही है, पढ़ाई डेली हो रही है, रेस्ट नहीं मिल रहा, तो बच्चे गोला मार जाएँगे बीच में। समझ में आ गया श्रीदेवा जी? और लग रहा है प्रॉपर रेस्ट हो रहा है तो गोला नहीं मानेंगे। क्यों? आलसी हो गए ना सीनियर सिटीजन्स। आजकल के ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चे सीनियर सिटीजन बुढ़ा गए हैं। क्यों? स्पोर्टिंग एक्टिविटीज है नहीं। हमारे जमाने में बच्चे पेड़ों पर चढ़ जाया करते थे, अब वही पबजी मरे हुए हैं। गॉट it clear? तो problem is this basically. Mental development तब होगा जब बॉडी मूव करेगी। तो जब अब नॉर्मल प्रॉफिट होंगे, भयंकर प्रॉफिट होंगे, it will be an attraction to the industry of the firm. जब लॉस होगा तो ये डिस्ट्रैक्शन की तरह काम करेगा। समझे बात को या नहीं समझे? पक्का? Free entry free exit understood? ये ए आर एम आर मैं आपको बता चुका हूँ, क्या फिर से बताने की जरूरत है? कैसे बना इसका डेरिवेशन क्लियर हो गया था? कंफर्म? चलिए, परफेक्ट मोबिलिटी ऑफ फैक्टर। जिस जमाने में थ्योरी लिखी गई थी, ये माना गया था कि अगर आप चावल के खेत में लेबर का काम कर रहे हैं तो आप कपड़े की फैक्ट्री में, मिल में कपड़ा भी सो कॉल्ड बिन सकते हैं। प्रैक्टिकली पॉसिबल है? नो। तो सर थ्योरी को ऐसा क्यों लिखा गया? क्योंकि उस जमाने में स्किल्ड और अनस्किल्ड जैसा कुछ था ही नहीं। I repeat, skilled और अनस्किल्ड जैसा कुछ था ही नहीं, सभी अनस्किल्ड थे। प्लस इतना स्पेशलाइजेशन लेवल नहीं था, that is the more important point. इतना स्पेशलाइजेशन नहीं था। एग्रो इंडस्ट्रीज हुआ करती थी तो मोर और लेस काम एक दूसरे सब हो जाते थे। जैसे आप ही देख लीजिए, घर में आपने किसी को बुलवाया, भाई हमारे यहाँ व्हाइट वॉश कर दोगे क्या? हाँ भैया कर देंगे। स्विच बोर्ड में पेंट चला गया, स्विच बोर्ड गंदा हो गया, वो क्लीनर का भी काम कर देगा। आपको अगर दो स्विच जरा तार लगा के जोड़ दो, छोटा मोटा काम वो भी कर लेगा, तो वो भी तो परफेक्ट मोबिलिटी हो गई। नहीं समझ आया? समझ में आया? पक्का? चलिए, ट्रांसपोर्टेशन और सेलिंग कॉस्ट करनी पड़ती है यहाँ पे? एक रत्ती भर भी नहीं करनी पड़ती। क्यों नहीं करनी पड़ती? सारे products, large number of seller, दुकान ही डिस्प्ले है एक तरह से, और ऑलरेडी ये प्रोडक्ट सबके पास अवेलेबल है, तो हमें इसके लिए कुछ बताने की, अवेयरनेस क्रिएट करने की जरूरत नहीं पड़ती है। किसमें? तो ऑनलाइन परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट है कहाँ? ऑनलाइन है कहाँ परफेक्टली कॉम्पिटिटिव? फ्लिपकार्ट था तो it was monopoly, you can say. Flipkart और सैमसंग भी बोल रहे हैं, दोनों मोनोपोली हैं। क्यों? दोनों का प्रोडक्ट अगर एक है भी, प्रोडक्ट एक है टेंजिबली, बेचने का तरीका got it clear, service different, price प्रैक्टिकली कभी सेम होती नहीं है, क्योंकि सेम होगी तो फिर लोग इंतजार करेंगे अभी बाद में खरीद लें। तो अगर प्राइस सेम भी है तो वो 500 का एक कूपन दे देंगे आपको अमेज़न वाले। चार बार जहाँ आप सर्च कर लीजिए, क्लिक कर लीजिए, वहाँ से कॉल आ जाएगा, सर वो खरीदना चाहते हैं क्या आप? तो प्राइस सेम होने से या प्रोडक्ट सेम होने से मार्केट परफेक्टली कॉम्पिटिटिव नहीं बनता, सारे फैक्टर्स सेम होने चाहिए। समझ में आ गया कार्तिकेय जी? तो अमेज़न और फ्लिपकार्ट डुओपोली हो सकता है, but they are not perfectly competitive. Okay, बाजार में बिकने वाली चीनी ये परफेक्टली कॉम्पिटिटिव है, हर जगह सेम है, बट कैसे रिलायंस फ्रेश वाले मोनोपोलिस्टिक करते हैं उसको? ब्रांड नेम बना दिया, एक पैकिंग बढ़िया दे दी, होम डिलीवरी दे दी, जो बाजार का मुन्ना जनरल स्टोर वाला नहीं दे पाएगा। ओके, समझ गए सब लोग? चलिए, तो ये प्राइस एंड आउटपुट डिटर्मिनेशन अगली कहानी है। इसमें एक MARKET FORM आपका और बचा है, दैट इज कॉल्ड एज मौसमी का भाई मोनोप्सनी। समझ में आ गया? चलिए वो अगले लेक्चर में ओवर करेंगे।